नमस्कार दोस्तों, welcome to current affair talks. मेरा नाम है पंकज और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे classification of banks in India के बारे में। जैसा दोस्तों आपने सुना होगा कई बार scheduled banks, non scheduled banks, cooperative banks, local area banks, private sector banks, public sector banks क्या होते हैं ये सब, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली CurrentAffairs updates के साथ साथ आपको ऐसी ही banking एंड फाइनेंस की वीडियोस मिलती रहें। So let's start the session. तो दोस्तों इससे पहले कि हम लोग Classification Of Banks के बारे में जानें, पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि बैंक्स किसे कहते हैं और banking किसे कहा जाता है। तो देखिए दोस्तों, bank की सिंपल सी डेफिनेशन है, bank is a licensed financial institution that accepts deposits and distribute loans. तो देखिए bank एक तरीके का फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि लोगों से डिपॉजिट लेता है और लोगों को ही लैंडिंग भी करता है, और इसी लैंडिंग से जो इंटरेस्ट जनरेट होता है ये bank का एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम होता है। और दोस्तों वहीं बात करी जाए banking की, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि इस डेफिनेशन को आप याद करने की कोशिश कीजिएगा जो यहाँ पे banking की डेफिनेशन दी है, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार इंटरव्यूज़ में पूछा गया है। तो जो banking को जो डिफाइन किया गया है वो banking रेगुलेशन एक्ट 1949 के सेक्शन फाइव बी में डिफाइन किया गया है, जहाँ पे ये कहा जाता है कि banking एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें कि जो एक bank होता है वो लोगों से डिपॉजिट लेता है इन्वेस्टमेंट या फिर लेंडिंग के पर्पस से, और वो जो डिपॉजिट है वो लोगों की ही डिमांड पे उन्हें रिपेएबल होता है, और उस डिपॉजिट को लोग कई माध्यमों से bank से ले सकते हैं, जैसे चेक से, ड्राफ्ट से, ऑर्डर से या किसी अन्य माध्यम से। तो दोस्तों I hope अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि बैंक्स क्या हैं और banking किसे कहा जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं कि classification किस तरीके से किया गया है हमारे देश में बैंक्स का। तो दोस्तों हमारे देश में जो एपेक्स बॉडी है banking की, that is Reserve Bank of India RBI, जो कि हमारे देश का Central Bank भी कहलाता है। अब जो RBI है उसी के अंडर हम लोगों ने बैंक्स को क्लासीफाई किया है दो कैटेगरीज में। सबसे पहले जिसमें एक होती है scheduled banks और दूसरे जो हैं वो हैं non scheduled banks. दोस्तों scheduled banks वो हैं जो कि RBI एक्ट 1934 के सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं। दोस्तों इसी एक्ट में एक क्लॉज आता है, क्लॉज नंबर 42, उसमें कुछ सर्टेन क्राइटेरियाज दे रखे हैं जो कि बैंक्स को फॉलो करने होते हैं। अब ये जो scheduled banks हैं ये लगभग लगभग उन सभी क्राइटेरियाज को फॉलो करते हैं, इसीलिए ये उस कैटेगरी में आते हैं। जबकि इसी का अपोजिट अगर हम बात करें non scheduled banks की, क्योंकि ये उन सभी क्राइटेरियाज को फॉलो नहीं कर पाते, इसीलिए इनको scheduled कैटेगरी से बाहर रखा गया है और ये non scheduled banks कहलाते हैं। तो दोस्तों ये जो क्राइटेरियाज बताए गए हैं, इन क्राइटेरियाज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जो है वो ये है कि RBI ने बैंक्स को कहा है कि आपके पास रिजर्व कैपिटल जो है वो एटलीस्ट 5 लाख रुपीस का होना चाहिए। तो जो non scheduled banks हैं ये उस क्राइटेरिया को भी फुलफिल नहीं कर पाते। अब दोस्तों आप सोचेंगे कि जो बैंक्स हैं जो कि फाइनेंशियल डीलिंग कर रहा है मेनली, वो इतना फाइनेंशियली कैपेबल तो होता है कि वो 5 लाख का रिजर्व कैपिटल रख पाए। इसीलिए हमारे देश में जो मेजोरिटी ऑफ द बैंक्स हैं वो scheduled banks वाली कैटेगरी में आते हैं। बहुत कम ऐसे bank हैं जो कि non scheduled कैटेगरी के बैंक्स हैं।
तो दोस्तों, इसके साथ साथ आप ये भी जान लीजिए कि रिजर्व कैपिटल क्या होता है। रिजर्व कैपिटल बेसिकली एक इस तरीके का फंड होता है जो कि अभी मैंने बताया फाइव लाख का मेंटेन करना होता है, जो कि Bank किसी एक सर्टेन कंडीशन पे ही इस्तेमाल करेगा। जैसे Bank अगर इंसॉल्वेंट होने के कगार पे आ गया है, अपने क्रेडिटर्स को रिपे नहीं कर पा रहा है, अपने डेट्स पे नहीं कर पा रहा है, तो ऐसी कंडीशन में वो इस फंड का इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों, जैसा मैंने बताया कि हमारे देश में मेजोरिटी ऑफ the banks कौन सी कैटेगरी में आ जाते हैं, scheduled में आ जाते हैं, और non scheduled banks बहुत कम होते हैं इसी वजह से। और इसमें जो एग्जाम्पल्स हैं non scheduled banks में वो आते हैं जैसे आपके लोकल एरिया बैंक्स हैं, कुछ स्मॉल स्केल cooperative banks आते हैं, और इसके अलावा एक और Bank आता है स्टेट Bank ऑफ सिक्किम। दोस्तों, ये जो Bank है, इस Bank को RBI रेगुलेट नहीं करता। इस Bank को जो सिक्किम हमारे देश का स्टेट है, उसकी जो स्टेट गवर्नमेंट है वो इसे रेगुलेट करती है। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि scheduled banks और non scheduled banks में क्या डिफरेंस है। आप चाहें तो इसको यहाँ पे नोट डाउन भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिख रखा है scheduled banks और non scheduled banks के बारे में। दोस्तों, अब इसके आगे हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ेंगे तो दोस्तों हम ये जानेंगे कि यही जो हमारे scheduled banks हैं और non scheduled banks हैं, इन्हीं को फर्दर क्लासीफाई किया गया है दो अलग कैटेगरी में आगे, commercial banks and non commercial banks. जो ये नॉन commercial banks हैं दोस्तों, इनको डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी बोला जाता है। commercial banks तो वो हैं जो कि कस्टमर डीलिंग करते हैं और उनका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो प्रॉफिट अर्न करने का होता है, जबकि जो नॉन commercial banks होते हैं ये कस्टमर डीलिंग नहीं करते हैं और इनका ऑब्जेक्टिव होता है डेवलपमेंट ऑफ कंट्री पे ज़्यादा फोकस करते हैं ये। तो दोस्तों, अब ये जो commercial bank और नॉन commercial banks हैं, इनको आगे और क्लासीफाई किया गया है। यहाँ पे देखिए आप किस तरीके से कमर्शियल और नॉन commercial banks को क्लासीफाई किया गया है। commercial banks में आते हैं public sector banks, private sector banks, foreign banks, regional rural banks, local area banks, cooperative banks, small finance banks and payment banks. जबकि जो नॉन commercial banks हैं, जिनको कि डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी कहा जाता है, इसमें आते हैं NABARD, Exim bank, SIDBI, NHB and NaBFID. तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं हमारे commercial banks के बारे में। तो commercial banks जो हैं, इसमें सबसे पहले आते हैं हमारे पास Public sector banks. तो Public sector banks वो बैंक्स होते हैं जिसमें मेजोरिटी ऑफ द स्टेक जो होता है it is held by the state government और सेंट्रल गवर्नमेंट। मतलब जो हमारी राज्य की सरकारें होती हैं या फिर जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसका यहाँ पे मेजोरिटी स्टेक होता है। मेजोरिटी स्टेक का मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा इनके पास होता है। इसकी जो एग्जाम्पल है वो है bank of Baroda, Punjab national bank, Canara bank and state bank of India. वहीं पे अगर दूसरी जगह हम बात करें private sector banks की, तो इनमें जो स्टेक होता है मेजोरिटी स्टेक, वो प्राइवेट कंपनीज के पास होता है या फिर किसी एक इंडिविजुअल के पास होता है। इनको private sector banks बोला जाता है। इसमें एग्जाम्पल हैं ICICI bank, HDFC bank, Axis bank और इंडस इंड Bank. तो दोस्तों, सबसे पहले आप कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा हमारे देश में टोटल Public sector banks कितने हैं और private sector banks कितने हैं।
अब बात करें अगर फॉरेन बैंक्स की, तो ये वो बैंक्स होते हैं जिनके हेडक्वार्टर इंडिया में ना होके किसी फॉरेन कंट्री में होते हैं, जैसे कि एस बैंक है, जेपी मॉर्गन है, एचएसबीसी बैंक है, सिटी बैंक है और डीबीएस बैंक है। दोस्तों ये सिटी बैंक की स्पेलिंग सही कर लीजिएगा आप, सी I T I है। तो सिटी बैंक जो है, जैसे इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, DBS development bank of Singapore, इसके अलावा HSBC Hong Kong and Shanghai banking cooperation, SCB जो है स्टैंडर्ड चार्टर्ड bank UK में है, JP Morgan again America. Regional rural banks RRBs, they conduct banking activities for rural areas at regional level across different states in the country. There are no RRBs in Goa and Sikkim. तो दोस्तों ये जो बैंक्स हैं ये बेसिकली स्टेट में जो रीजनल लेवल होते हैं वहाँ पे ऑपरेट करते हैं, रूरल एरियाज में banking सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ये बैंक्स। तो आप ये भी याद रखिएगा कि हमारे देश के जो ये दो स्टेट्स हैं गोवा और सिक्किम, यहाँ पे कोई भी आरआरबी नहीं है। अब बात करते हैं लोकल एरिया बैंक्स की। These are small private banks with low cost structure that provide financial services in rural and semi urban areas with jurisdiction up to maximum of three contiguous district. तो दोस्तों जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, जो लोकल एरिया बैंक्स होते हैं ये non scheduled banks वाली कैटेगरी में आते हैं और ये जो बैंक्स हैं ये प्राइवेट बैंक्स होते हैं with a low cost structure, और ये फाइनेंशियल सर्विसेज जो प्रोवाइड कराते हैं रूरल और सेमी अर्बन एरियाज में कराते हैं, वो भी मैक्सिमम इनका जो ऑपरेशन का जो लिमिट है वो थ्री कंटिग्यूअस डिस्ट्रिक्ट तक होता है। तीन से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स के आगे ऑपरेट नहीं कर सकते हैं। हमारे देश में अगर देखा जाए तो केवल दो लोकल एरिया बैंक्स हैं। सबसे पहला जो है वो है Krishna Bhima Samruddhi local area bank और दूसरा जो है वो है कोस्टल लोकल एरिया bank. ये दोनों के दोनों बैंक्स हमें आंध्र प्रदेश में देखने को मिलते हैं। अब बात करें अगर cooperative banks की, तो ये जो बैंक्स हैं इनको प्राइमरीली स्टैब्लिश किया गया था जो हमारे किसान हैं उनकी क्रेडिट नीड्स के लिए। दोस्तों ये जो बैंक्स होते हैं इनका एक फेडरल स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे ये ब्लॉक लेवल्स पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे और स्टेट लेवल्स पे ऑपरेट करते हैं। इसके अलावा हमने अर्बन cooperative banks भी देखे होते हैं कई बार। तो दोस्तों ये जो cooperative banks का जो टॉपिक है ना ये थोड़ा सा बड़ा है, इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊँगा जहाँ पे हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि cooperative banks को किस तरीके से क्लासीफाई किया गया है, जहाँ पे कि प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटी से लेके स्टेट लेवल के जो डिस्ट्रिक्ट cooperative banks होते हैं वो सब आ जाते हैं। अब बात करें अगर स्मॉल फाइनेंस बैंक्स की और पेमेंट बैंक्स की, तो ये दोनों जो बैंक्स हैं इनको लॉन्च किया गया था बेसिकली जो हमारे देश का फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रोग्राम है उसको एक्सटेंड करने के लिए। हमारे जो बैंक्स हैं वो कुछ इकोनॉमी के हमारे कुछ ऐसे सेक्शंस हैं जहाँ पे कि वो फाइनेंशियल सर्विसेज नहीं पहुँचा पाए हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं, अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स हैं, जैसे कि फल और सब्जी के विक्रेता जो होते हैं, या फिर कोई ऐसा इंसान जो कि अपना फास्ट फूड का छोटा सा स्टॉल लगाता है, तो ऐसे जो सेक्टर्स हैं यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विसेज पहुँचाने का काम किया गया है इन बैंक्स के द्वारा। इसके जो एग्जाम्पल हैं स्मॉल फाइनेंस बैंक्स के, उसमें आता है Equitas small finance bank, Ujjivan small finance bank, Utkarsh and capital small finance bank. वहीं पे अगर पेमेंट बैंक्स की बात करें तो ये भी इसी तरीके की एक पर्टिकुलर नीश को टारगेट करता है, जैसे कि हमारे माइग्रेंट लेबर वर्कफोर्स हैं या लो इनकम हाउस होल्ड्स हैं या फिर स्मॉल बिजनेसेस हैं इनको। लेकिन जो डिफरेंस है पेमेंट bank और स्मॉल फाइनेंस bank में वो यही है कि स्मॉल फाइनेंस बैंक्स तो लोन्स दे सकते हैं, लेकिन पेमेंट बैंक्स जो हैं ये लोन एक्सटेंड नहीं कर सकते। इसके अलावा ये क्रेडिट कार्ड्स नहीं दे सकते और यहाँ पे जो डिपॉजिट की जो लिमिट है वो टू लाख रुपीज़ पर कस्टमर होती है।
पेमेंट बैंक्स के जो एग्जाम्पल हैं वो हैं Airtel payment bank, India post payment banks and Jio payment banks. तो अब commercial banks क्या होते हैं ये तो हमने जान लिया, इसमें जितने भी टाइप थे वो हमने डिस्कस कर लिए। अब हम डिस्कस करेंगे जो नॉन commercial bank है, जो कि डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी कहलाते हैं वो। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं नॉन commercial banks में नाबार्ड, एग्जिम Bank, सिडबी, एनएचबी और नेबफिड, इसमें जो फर्स्ट फोर हैं नाबार्ड, एग्जिम Bank, सिडबी और एनएचबी, इनको ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कहा जाता है। इसको याद रखिएगा आप इस बात को कि ये नाबार्ड, एग्जिम Bank, सिडबी और एनएचबी। तो सबसे पहले हम इन्हें ही डिस्कस कर लेते हैं ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को। इसमें सबसे पहले आता है NABARD, national bank for agriculture and rural development. ये एक दोस्तों एक एपेक्स बॉडी है, एपेक्स रेगुलेटरी बॉडी है हमारे देश की, जो कि सुपरवाइज करती है आरआरबीज को और जो एपेक्स cooperative banks हैं उनको इंडिया में, और इसको पूरी तरीके से ओन करती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। आगे बढ़ते हैं, एग्जिम Bank जो है इसको बोला जाता है export import bank of India. ये भी एक स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसका प्राइमरी फंक्शन होता है जो भी हमारे देश का जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसको फाइनेंस करना, फैसिलिटेट करना और प्रमोट करना। इसको भी पूरी तरीके से हमारी देश की जो सरकार है वो ओन करती है। NHB, National Housing Bank, is the apex regulatory body for overall regulation and licensing of housing finance companies in India. तो दोस्तों एनएचबी जो है इसका काम होता है रेगुलेट करना हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज को इंडिया में। इसको भी पूरी तरीके से ओन करती है government of India. SIDBI, small industries development bank of India, ये भी एक एपेक्स रेगुलेटरी बॉडी है जो कि रेगुलेट करती है जो हमारे देश के एमएसएमईज हैं, फाइनेंस कंपनीज हैं, इन सबको। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अलावा इसमें और भी बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं जैसे कि L I C, S B I, NABARD और Punjab national bank E T C. NaBFID, national bank for financial infrastructure and development. दोस्तों ये एक प्रिंसिपल डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसका काम होता है हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग को देखना। ये सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसको सेटअप किया गया था 2021 में। और अभी अगर बात करी जाए तो गवर्नमेंट इसमें 100% स्टेक ओन करती है, बट कुछ टाइम के बाद गवर्नमेंट इसमें रिड्यूस करेगी अपना स्टेक और ले आएगी 26% तक। तो दोस्तों ये था हमारा topic classification of banks in India. I hope ये आपको समझ में आया होगा और अब आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि हमारे देश में बैंक्स को क्लासीफाई किस तरीके से किया गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ही banking एंड फाइनेंस की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। So that's all from my side. Have a nice day all of you. Thank you.